बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम लोग आपसे एक इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ आए हैं। PMC ने PMC ने कल रात को जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया था कि MDCAT की जो रजिस्ट्रेशन है वो 25 मई से रात 9 बजे जो है स्टार्ट हो जाएगी। आपको पता चले कि आज जो न्यूज़पेपर के ऊपर एक इनकी रजिस्ट्रेशन की जो एडवर्टाइजमेंट शाया हुई है उसमें हम लोग आपको कंप्लीट डिटेल्स में शेयर करेंगे कि आपका क्या प्रोसेस प्रोसेस होगा और जो इसकी जो डेडलाइन है रजिस्ट्रेशन की वो क्या होगी। आपको पता चले कि इस तरह करके जो है न्यूज़पेपर के अंदर ये शाया हुई है PMC की जो एडवर्टाइजमेंट है, Pakistan Medical Commission registration are open for MDCAT 2022, ठीक है, in Pakistan and internationally. Pakistan Medical Commission PMC invites all medical and dental college aspirants to uh, register for National Medical and Dental College Admission Test 2022. The MDCAT 2022 will be computer-based MCQs test that will be conducted at designated uh, centers across Pakistan and various uh, various international centers. ठीक है, अब इसमें ये बात उन्होंने कह दी है कि आपका जो एग्जाम होगा 2022 वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, एमसीक्यूज बेस्ड होगा और उसकी जो डेजिग्नेटेड जो सेंटर्स है पाकिस्तान और इंटरनेशनल में, जो कि उन्होंने पहले एक नोटिफिकेशन में शेयर किया हुआ था कि कौन कौन सी सिटीज़ हो गए, 20 सिटीज़ होगी और इसके अलावा ये तमाम डिटेल जो इंटरनेशनली कहाँ कहाँ होगा वो भी उन्होंने शेयर किया हुआ था। तो वहाँ वहाँ आपका जो है डेजिग्नेटेड सेंटर्स बनेंगे MDCAT के। The MDCAT curriculum as approved by National Medical and Dental Academic Board is available uh, online at pmc.gov.pk syllabus. ठीक है, अब आपको पता चले कि आप लोग ये सिलेबस किस तरह हासिल कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों ने PMC की वेबसाइट पे जाना है, सिलेबस आप लोग देख सकते हैं कि ये PMC का अवेलेबल है। अगर आपको यहाँ से नहीं मिलता तो आप लोग PakLearningSpot.com की वेबसाइट पे जाएंगे, सिलेबस पे आएंगे तो आपको यहाँ से भी जो है PMC का जो सिलेबस है MDCAT का जो इस दफा फॉलो होना है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अब अगली बात आपको पता चले कि the time to obtain admission in private और dental private medical and dental colleges in Pakistan an applicant is required to qualify the MDCAT। ठीक है, अब इसमें बात है कि या तो आप लोग प्राइवेट या पब्लिक या किसी भी प्राइवेट Medical Dental कॉलेज में अगर आप लोग अप्लाई करना चाह रहे हैं, एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो आपको MDCAT को ना सिर्फ अपेयर होना है बल्कि इसको पास भी करना है। अब उसके बाद उन्होंने टाइमलाइन भी शेयर कर दी है कि MDCAT की रजिस्ट्रेशन जो है वो कौन सी टाइमलाइंस पे होगी। नॉर्मल रजिस्ट्रेशन जो है वो 25 मई से 5 जुलाई तक जो है वो आपकी नॉर्मल फी के साथ होगी। लेट फीस जो है वो लेट रजिस्ट्रेशन आपकी पाँच छः जुलाई से 15 जुलाई तक। ठीक है, तो अब आपको पता चला कि लास्ट टाइम अभी इन्होंने इस स्केड्यूल के अंदर कोई भी फीस के बारे में बात नहीं की। लास्ट ईयर जो है वो 6000 रखी गई थी और लेट फीस जो है वो 9000 रुपये रखी गई थी। तो एक्सपेक्टेड यही है कि इतने ही के ही करीब करीब होगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के हवाले से पता चले तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है कि आपकी 16 साल से जो है वो अबव होनी चाहिए एज। और इसमें इन्होंने एक और बात ये की हुई है कि N F S C A level result degree is not required for MDCAT 2022 registration. A student can take MDCAT even before taking their FSc exam. ठीक है, अब इसमें उन्होंने ये वाली बात की हुई है आपकी जो डिग्री है वो रिक्वायर्ड नहीं होगी, तो जो स्टूडेंट्स अभी एफएससी का उन्होंने एग्जाम देना है वो स्टिल जो है अप्लाई कर सकते हैं और उनको जो है वो अपने मार्क्स जो है वो डालने की जरूरत नहीं है और वो MDCAT की रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं और वो जो टेस्ट है वो भी जो है वो MDCAT का टेस्ट दे सकते हैं। अब इसके बाद जो एप्लीकेशन प्रोसेस है ये वही है कि आप लोगों ने P M C exams dot G O V dot P K पे आप लोगों ने जाना है। अभी तक जो है आप लोग देख सकते हैं कि PMC की वेबसाइट पे आप लोग आते हैं तो यहाँ पे कोई भी इस तरह का नोटिफिकेशन नहीं अवेलेबल। हम लोग इस वेबसाइट पे जाए तो अभी तक जो है ये अवेलेबल नहीं है। अगर हम लोग PMC ऑफिशियल वेबसाइट पे जाए तो वहां पे अभी तक कोई भी इस तरह का नोटिफिकेशन भी नहीं आया। लेकिन यहाँ पे जो है ये बात की गई है कि आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो आपकी आज नौ बजे से स्टार्ट होगी, आज रात नौ बजे से, तो आप लोग नौ बजे तक वेट कर ले। नौ बजे तक ये आपका ये जो इन्होंने ईमेल एड्रेस दिया हुई जो वेबसाइट के लिंक दिया हुआ है ये एक्टिव हो जाएगा। अब अगले स्टेप में ये करना है, create an account by providing your basic information, verify your email address and mobile number. Mobile number verification application uh, applicable for local students only. ठीक है, अब इसमें जो आपको पता चला कि जो फॉरेन स्टूडेंट्स हैं उनको जो है वो मोबाइल नंबर की वेरिफिकेशन रिक्वायर्ड नहीं होगी, लेकिन जो लोकल कैंडिडेट्स हैं उनको जो है अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर दोनों को वेरीफाई करना होगा। तो आप लोग जो है अपना ही फ़ोन नंबर इसमें टाइप करेंगे जो एक्टिव हो और ईमेल एड्रेस भी आपका अपना ही हो जिसमें वो एक्टिव हो और आप लोग आप लोग उसको यूज़ कर रहे हो। Fill in the form with the necessary personal information and educational detail and select a preferred uh, exam center. It is mandatory to input your personal details accurately as per your CNIC, Bay form और passport. ठीक है, अब इसमें जो आपने पर्सनल इंफॉर्मेशन आप लोग समझ सकते हैं, जैसे कि अपना नाम, फादर नेम, अपनी एजुकेशनल इंफॉर्मेशन में आप लोगों को मैट्रिक में कितने मार्क्स थे, एफएससी पार्ट वन में कितने मार्क्स थे, आप लोग जो है वो प्रेफर सेंटर कौन सा लेना चाह रहे हैं, आपकी लोकेशन कौन सी है, एड्रेस कौन सा है, तो आप लोग इन तमाम चीज़ें जो है वो अपने सीएनआईसी के ऊपर जैसे आपका नाम लिखा हुआ है वही नाम आप लोगों ने एप्लीकेशन फॉर्म में लिखना है और तमाम इंफॉर्मेशन आपने करेक्टली फिल करनी है। After profile update pay the exam fee, it can be paid by MCB bank challan, credit card और जैज कैश। ठीक है, अब इसमें बहुत अच्छी बात यह है कि स्टूडेंट जैज कैश से पे कर सकते हैं। अब आपको पता चले कि लास्ट ईयर भी ये हुआ था कि कई स्टूडेंट्स ने रजिस्टर कर लिया था लेकिन फ़ी पे नहीं की थी, जिसके उन्होंने फिर काफ़ी देर से पे की थी और फिर उनको भी जो है वो डेट्स जो है वो PMC ने अपनी मुताबिक दी थी, वो खुद से सिलेक्ट नहीं कर पाए थे। तो आप लोग कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द फ़ी पे करें, या तो आप लोग बैंक से पे कर ले या आप लोग क्रेडिट कार्ड से पे कर दे। ज़्यादा आसानी होता है कि आप लोग जैज कैश से फौरी जो है वो फीस जमा करा दे ताकि आपको जो है वो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट जल्द से जल्द हो और आप लोग अपने मुताबिक जो है वो डेट सेलेक्ट कर सके। Log फिफ्थ स्टेप में ये है log on to the PMC exam account from 20 July to 25 July to schedule your exam. Scheduling of the exam shall be based on first come first serve basis determined uh, from the date of clearance of fee. ठीक है, अब इसमें उन्होंने ये क्लियरली ये बात मेंशन की हुई है कि आप लोग जो स्केड्यूल करेंगे वो 20 जुलाई से 25 जुलाई तक करेंगे और जो स्टूडेंट जल्दी फीस जमा कराएंगे उनको जो है स्केड्यूलिंग उनको प्रेफर की जाएगी और वो स्टूडेंट जो कि जल्दी फीस जमा कराएंगे और जल्दी रजिस्टर करेंगे वो अपने मुताबिक जो है वो डेट सेलेक्ट कर पाएंगे, एग्जाम सेंटर सेलेक्ट कर पाएंगे। तो आप लोगों ने इसमें देर नहीं करनी, आपने जल्द से जल्द जो है अपने आप को अप्लाई करना है, रजिस्टर करना है और जल्द से जल्द फीस भी पे करनी है। जब तक आप लोग फीस फीस जमा नहीं कराएंगे तो आपकी ये रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं होगी। तो आप लोगों ने फीस जो है वो जल्द से जल्द आप लोग जैज़ कैश जो फौरी जो है वो आपकी फीस सबमिट हो जाएगी, तो आप लोग जैज़ कैश के थ्रू लाजमी जो है वो जल्द से जल्द अपनी रजिस्ट्रेशन फीस जमा करा देगा। Roll number slip will be issued from first August 2022। तो आपकी जो रोल नंबर स्लिप्स है जो कि आप जिसके ऊपर एग्जाम देंगे वो आपकी एक अगस्त से इशू होने लग जाएगी और आपका जो टेस्ट है वो सात सितंबर से होगा। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी जो हम लोगों ने अपने आपसे जो शेयर की है। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि इनके अखबार में आया हुआ है, इनकी वेबसाइट पे अभी तक ये अपडेट नहीं हुआ, लेकिन जल्द से जल्द ये अपडेट हो जाएगा, हम लोग वो भी आपसे शेयर करेंगे। फर्दर अपडेट्स के लिए आप लोग हमारे चैनल लाजमी सब्सक्राइब करते ताकि आपको मजीद इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलती रहे। और इसके अलावा आप लोग हमारी वेबसाइट PakLearningSpot dot com के ऊपर जाके हमारा एमसीक्यूज बैंक, हमारी ऐप ये भी लाजमी जो है इंस्टॉल कर ले और डाउनलोड कर ले ताकि आप लोग जो है इस पर भी प्रिपरेशन के हवाले से भी काफ़ी अच्छा कंटेंट प्रोवाइडेड है। आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो MDCAT की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं और आप लोग हमारी ऐप भी जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। फर्दर अपडेट्स के लिए आप लोग हमारे साथ रहेगा और आप लोग जो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।